So guys welcome back to the channel यहाँ पर JH03RIDER आ चुके हैं। बिल्कुल, सबसे पहले थैंक यू सो मच बीस हज़ार सब्सक्राइबर के लिए और इंस्टा पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सब्सक्राइबर के लिए। अगर अभी तक आपने फॉलो नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह के बहुत जानदार वीडियो के लिए। यहाँ पर मैं जो वीडियो लेकर आ गया हूँ ये सबसे डिमांडिंग वीडियो चल रहा है अभी इंटरनेट पे। ये इससे ज़्यादा अच्छा कोई कंपैरिजन वीडियो नहीं है। दो स्ट्रीट नेकेड बाइक, दोनों डिमांड में, दोनों ट्रेंडिंग बाइक और दोनों पावरफुल, दोनों डिज़ाइनदार, दोनों शानदार, और भाई दोनों की ग्रिप अच्छी है, दोनों की टॉप स्पीड अच्छी है। लोग आपस में ही मतलब आर्गूमेंट कर लेते हैं। कभी-कभी मैंने लड़कों को लड़ते देखा भाई, इंटरनेट पे तो गालियाँ चल रही है। मेरे एक वीडियो पे तो कम से कम एक हज़ार गालियाँ पड़ गई, एक दूसरे को ही बक रहे हैं कि भाई ns200 अच्छा है, आज रेस लगा ले, वो बोल रहा है mt की तरह इंजन नहीं है, ये वो जो भी है। लेकिन आज मैं उन सब चीज़ों को बिल्कुल साफ करने वाला हूँ। मैं बताने वाला हूँ कि कौन सी बाइक जो है वो पैसे को वर्थ करती है अपने, कौन सी बाइक में ज़्यादा अच्छा पावर है, किसका ब्रेकिंग ज़्यादा अच्छा है, किसका सस्पेंशन, किसका कंफर्ट, किसका लुक, और भी बहुत कुछ बात करेंगे। आइए let's start the video. But उससे पहले मैं थैंक्स करना चाहता हूँ जेपीएस bajaj डाल्टनगंज का, जिन्होंने ये बाइक मुझे प्रोवाइड की है। कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, एसेसरीज या कोई भी प्रोडक्ट खरीदना हो, आप टेस्ट राइड बुक कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैं उनका नंबर दे दूंगा। थैंक यू। तो मैंने सुना है कि ग्रीनरी आइस के लिए बहुत अच्छी होती है, इसलिए मैंने लोकेशन थोड़ा डिफरेंट चूज़ किया है। यहाँ पे ग्रीनरी दिखेगी आपको और यहाँ पर दिखेगा दो चमकदार, शानदार और दमदार बाइक। यहाँ पे है mt 15 2023 मॉडल और ns 200 2023 model B S six phase two norms के साथ, ई ट्वेंटी पेट्रोल के साथ। बहुत बड़े बड़े चेंजेस हुए ns 200 में, काफ़ी बड़े बड़े चेंजेस लाए bajaj ने। और mt 15 2023 मॉडल में कुछ थोड़े चेंजेस है, प्राइस में चेंजेस है, वो सब डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं ये बता दूं कि इस बाइक का फुल कंपैरिजन होने वाला है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख लो इसका वॉक राउंड कितनी शानदार डिजाइनिंग है। इसकी जो ग्राफिक्स है ना भाई, यहाँ पर ये मुझे पसंद है। आप ऑल ओवर आगे वॉक राउंड देख लो कि ये बाइक कैसी लग रही है दोनों आपको। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। बात हमेशा फ्रंट प्रोफाइल से करते हैं। यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले अपने गेराल्ट की, यानी mt 15 2023 मॉडल की। टर्न इंडिकेटर से एलईडी में है, यहाँ पर वो पॉजिटिव लिखा दिया, गेराल्ट की बैजिंग है। <laughs> यहाँ पर देखोगे तो दो डी आर एल है, यहाँ पे प्रोजेक्टर लाइट है, प्रोजेक्टर लाइट बिल्कुल ऑन करके आपको दिखा देते हैं। ये देखो, बहुत ही स्मूथ स्टार्ट होता है। सबसे अच्छी बात है कि इसका स्मूथ स्टार्ट होता है। जो ये प्रोजेक्टर लाइट है ना, काफ़ी ज़्यादा विजिबल होता है रात में। यहाँ पे यूएसडी फॉक्स दे दिया जो काफ़ी शानदार है। साइज भी अगर बात करूँ तो बहुत प्यारा है, थर्टी सेवन एम एम का है, जो कि इसके पावर के हिसाब से बहुत सही है। यहाँ पर कोई रिफ्लेक्टर लाइट्स नहीं है। हाँ, यहाँ पर मडगार्ड है जो कि सिंगल मडगार्ड है, ये स्प्लिट में नहीं है, स्प्लिट में होता तो ज़्यादा अच्छा लगता। टायर के साइज़ की बात करूँ अगर मैं, तो ये हंड्रेड बटा एटी के टायर के साइज़ आते हैं जो कि सत्रह इंच के अलॉय पे हैं। साथ में यहाँ डुअल चैनल एबीएस आता है। जो फ्रंट में, अ, डिस्क प्लेट है वो दो सौ बिरासी एम एम का है, जो काफ़ी प्यारा काम करता है। इसका जो ग्रिप है रोड का और इसकी जो ब्रेकिंग सस्पेंशन है, ये सब एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं वेट रेशियो के हिसाब से। ये हो गई भाई mt 15 के फ्रंट की बात। अगर यहाँ पर एन एस की फ्रंट की बात करूँ तो यहाँ पर छोटा सा वाइजर दिया गया है जो कि ग्लॉसी प्लस मैट में मिक्स है। यहाँ पर हेडलाइट की बात करूँ तो भाई हेलोजन हेडलाइट है और यहाँ पर पायलट लैम्प, लैंप भी दिया गया, वो हेलोजन है। साथ में जो टर्न इंडिकेटर्स है, अगर मैं उसकी बात करूँ तो टर्न इंडिकेटर्स भी आपको हेलोजन बल्ब में आते हैं, जो कि मुझे लगता है कि इसमें एक थोड़ा सा चेंज होना चाहिए। भले देखो इसमें एलईडी रिफ्लेक्टर्स लग सकते थे और ये छोटे हो सकते थे, या फिर इसी साइज़ में आपको एलईडी टर्न इंडिकेटर्स कर सकते थे। यहाँ पर ये मिस मुझे लगा bajaj की तरफ से। यहाँ पर ग्राफिक्स दिया गया है जो कि उसमें मिसिंग है और ये यहाँ पे बहुत प्यारे लग रही है ग्राफिक्स। साथ में यहाँ पर अगर नीचे की बात करूँ तो यहाँ पर डुअल चैनल एबीएस आता है, जो फ्रंट का प्लेट है उसका साइज है 300 सौ एम एम। और यहाँ पर मैं बता दूँ अब आने लगा यूएसडी फॉक्स, बट ये थोड़ा छोटा साइज का है अगर उससे बात करो। देखो यहाँ पर मेजरली जो ये design दिया गया है इसके एक पतलेपन को ढकने के लिए दिया गया, बट कोई इशू नहीं है। यहाँ पर एलॉय व्हील्स की बात करूँ तो बताया गया है कि थोड़े से एलॉय व्हील्स की वजन जो है उसको कम किया गया। I hope bajaj ने इसके क्वालिटी में कोई कमी ना की हो। अब यहाँ पर एलॉय व्हील को कम करने की वजह से इसका ऑल ओवर जो वेट है वो डेढ़ के जी कम हो चुका है। ये बहुत ही शानदार बात है। टायर के सेक्शन की बात करूँ तो सेम mt के टायर का सेक्शन है, यानी हंड्रेड बटा एटी के सत्रह इंच के अलॉय पे, जो कि काफ़ी सफिशिएंट है दो सौ सीसी के इंजन को सपोर्ट करने के लिए। प्रोफाइल की बात कर लेते हैं बहुत प्यार के साथ। यहाँ पर देखोगे तो एम टी वन फाइव में ये जो गोल्डन कलर आता नहीं एस डी फॉक्स में, ये इसको चार चांद लगा देता है। साथ में यहाँ एम टी वन फाइव जो बहुत ही चटकीले कलर से लिखा है, ये भी बहुत प्यारा लगता है। एम टी वन फाइव का ये लोगो है, ये yamaha का ट्रेडिशनल लोगो है। साथ में यहाँ पे एम टी वन फाइव लिखा हुआ है भाई मेटल में, यस। यहाँ पर अगर बात करूँ इंजन गार्ड काफ़ी प्यारा है और चारों तरफ से भाई चारों तरफ से प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। यहाँ पर बात करो अगर शिफ्टर, ये जो गियर लीवर है बहुत प्यारा है, बहुत सॉफ्ट है। गियर शिफ्टिंग जो इसकी ना बहुत प्यारी है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ फुटरेस्ट जो है वो एल्युमिनियम के दोनों पिलियन और राइडर दोनों के लिए। साइड प्रोफाइल में यहाँ पर हल्का सा टेक्सचर दिया गया इस जगह पर, और इस जगह पर जो थोड़ा डिजाइनिंग देने की कोशिश की गई है। साथ में यहाँ पर एक बहुत प्यारा घाट बनाया गया ताकि ड्राइविंग जो है आपकी जो राइडिंग है वो बहुत ही प्योर और अच्छा एक्सपीरियंस दे। यहाँ जो ग्रैबरिल्स है, देखो ग्रैबरिल्स भले कोई काम का ना हो पीछे पकड़ने वालों को, लेकिन एक बात मैं बोलना चाहूँगा, जब भी एक्सीडेंट होता है सबसे पहले ग्रैबरिल्स को लगता है। यानी अगर कहीं पे भी आपका लगेगा तो या तो यहाँ या तो ग्रैबरिल्स, बॉडी में कहीं भी स्क्रैच नहीं लगेगा। इसका एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ फटाफट, ये देख लो, कहीं भी लगेगा तो आपको ग्रैबरिल्स पे ही लगेगा। तो ये हो गई left side profile M T one five की। अगर मैं लेफ्ट साइड के प्रोफाइल की बात करूँ एन एस टू हंड्रेड की, तो वो कुछ इस तरह है, बड़े बड़े इंडिकेटर्स। और ये देखो, ये भाई गोल्डन कलर में लिखा है 200, बहुत प्यारा लग रहा है। साथ में यहाँ पर पूरी की पूरी ग्राफिक्स मुझे बहुत प्यारी लग रही है। यहाँ जो pulsar लिखा है थ्री डी में, ये तो अच्छा है ही, लेकिन इसके नीचे देखो आप, इसके नीचे एक अलग तरीके से design दी गई है जो इसको एक अलग लेवल पे लेके जाती है। अगर मैं बात करूं बेली पैन की, तो ये कुछ भी काम का नहीं है, कोई काम का नहीं है। रीज़न बता देता हूं क्योंकि ना ये पूरे को प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहा है। इंजन की बात करूं तो वही डी टी एस I शानदार इंजन, इंजन के बारे में बाद में बात करेंगे। साइड प्रोफाइल में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे फ्यूल इंजेक्शन की बैजिंग दी गई है, यहाँ पे जालीदार design दिया गया है और यहाँ पर दिया गया घाट, साथ में दिया गया है आपको टैंक पैड जो आपको ग्रिपिंग देगा कॉर्नरिंग में। यहाँ पर लेफ्ट साइड की बात करूँ तो बहुत प्यारे ग्राफिक्स के साथ आता है, एन एस ओवरराइट करता है 200 को। और यहाँ पर ग्राफिक्स अगर देखोगे तो सिल्वर में है और रेड में पैटर्न पे है। ग्राफिक्स बहुत प्यारा है, यहाँ पे अब बात कर लेते हैं फुटरेस्ट की तो फुटरेस्ट भी बहुत प्यारा है यार, ये सिंपल है, ये मुझे लग रहा है फाइबर है। यहाँ पे रबड़ दिया गया और नीचे दिया गया फाइबर के फुटरेस्ट। अब हम बात करने वाले हैं राइट प्रोफाइल की। तो राइट प्रोफाइल में सबसे जो ज़्यादा अट्रैक्टिव चीज़ है वो इसकी ग्राफिक्स है। मुझे ग्राफिक्स बहुत ज़्यादा पसंद है। इसके अलावा जो यहाँ पल्सर थ्री डी एम्बलम में लिखा है ये बहुत प्यारा लग रहा है। जो कलर और पेंट की क्वालिटी है और जो ग्राफिक्स को इन्हेंस्ड किया है ns200 में 10 साल के बाद इतना अच्छा ग्राफिक्स और इतने अच्छे फंक्शंस के साथ इसे लॉन्च किया है, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। अगर मैं नीचे की तरफ आऊँ तो यहाँ पे हगर गार्ड काफ़ी फैटी है, मतलब आपको पूरे तरीके से रेनी सीजन में ये प्रोटेक्ट करने वाला है। टायर के सेक्शन की बात करूँ तो 130/70 का टायर सेक्शन है, जो कि 140 का हो सकता था, बट इसमें ज़्यादा शिकायत नहीं करूँगा। डुअल चैनल एबीएस के साथ आता है। पीछे का जो डिस्क प्लेट का साइड है वो 230 एमएम का है। साथ में यहाँ पे एलॉय देखो काफ़ी प्यारे हैं, थोड़े से लाइटर एलॉय है जो कि एन टू फिफ्टी के है। यहाँ पर ऑल ओवर जो लुक है, यहाँ पर जो कार्बन का फिनिशिंग है वो मुझे बहुत पसंद आया है। फेक कार्बन का टेक्सचर है। सस्पेंशन की बात करूँ तो इंड्योरेंस का सस्पेंशन है, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम और अच्छे क्वालिटी का सस्पेंशन है। साथ में जो ये काम करता है ना वो भी बहुत प्यारा काम करता है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ राइडर सेम रहेगा भाई, पिलियन फुट रेस्ट सेम ही रहेगा, लेफ्ट राइट साइड वही फाइबर के लग रहे हैं मुझे। और यहाँ पर रबड़ देके है। यहाँ पर ब्रेकिंग की बात करूँ तो भाई डुअल चैनल एबीएस आप जानते हो और शानदार लग रहा है। लीवर भी, लीवर की क्वालिटी अच्छी लग रही है। यहाँ पर रबड़ हो सकता था। यहाँ पर जाली है, सेम फ्यूल इंजेक्शन है, बाकी सारी चीज़ें तो राइट प्रोफाइल में यहाँ पर सेम है। बस जो आ, आपको एग्जॉस्ट है वो अंडर द बेली है, ये मैं सुना दूंगा कि एग्जॉस्ट कैसा है। यहाँ पर अगर mt की बा, बात करूँ तो mt की बात करूँ अगर मैं, तो यहाँ पर जो हगर गार्ड है वो थोड़ा कम काम का है बारिश के दिनों में, बारिश में थोड़ा कम काम आता है, बारिश में इसके छींटे अक्सर पड़ ही जाते हैं। टायर के सेक्शन की बात करूँ तो 140 बटा 70 का टायर सेक्शन है जो कि काफ़ी सफिशिएंट है। एलॉय काफ़ी डिज़ाइनदार लगते हैं मुझे, एलॉय बहुत पसंद है इसके। पीछे की अगर मैं बात करूँ डुअल चैनल एबीएस है तो पीछे के जो प्लेट्स हैं वो 220 mm के प्लेट हैं जो काफ़ी सफिशिएंट है इस पावर को सपोर्ट करने के लिए। यहाँ पर अगर एग्जॉस्ट की बात करूँ तो एग्जॉस्ट में मफलर लगाया गया जो कि फेक फेक कार्बन का टेक्सचर दिया गया। ये अंडर द बेली नहीं है, ये बाहर की तरफ निकला हुआ है। यहाँ पर मोनो सस्पेंशन दिया गया है जो, जो येलो कलर की रिंग में आता है। थोड़ा सा सस्पेंशन ना मुझे हार्ड लगा, भी मैंने बहुत लंबी राइड की थी। इससे पहले जस्ट एक वीडियो डाला था मैंने 320 किलोमीटर की, जो मैं पिलियन राइडर था 160 किलोमीटर, इवन कि मैं वो हाईवेज पे था जीटी रोड पे, बट मुझे ऐसा लगता है कि इसका सस्पेंशन काफ़ी टफ है। और राइट प्रोफाइल लेफ्ट प्रोफाइल दोनों सेम ही mt का, बस थोड़ा सा एग्जॉस्ट में फ़र्क है। और यहाँ पर भी आपको किक लीवर नहीं मिलेगा। यहाँ पर अगर आप ns200 की बात करोगे तो यहाँ पर भी आपको किक लीवर नहीं मिलेगा, क्योंकि अब ये जानदार हो गई है भाई। The engine part, yes, the heart of the bike. यहाँ पर अगर mt के इंजन की बात करूँ तो इंजन जो आता है अठारह पॉइंट चार बी एच पी के साथ चौदह पॉइंट एक न्यूटन मीटर टॉर्क, एक सौ पचपन सीसी का जानदार इंजन। वीवीए जब भाई एक्टिवेट होता ना तो ये अलग लेवल की करंटिंग करता है, अलग लेवल का टॉप एंड परफॉर्मेंस देता है। साथ में यहाँ पे बात करूँ तो लिक्विड कूल इंजन है जो कि काफ़ी कम गर्म होता है। माइलेज की बात करूँ जो मैं personally as a user claim करता हूँ वो 45 टू 50 देता है। अगर हाईवेज की बात करूँ तो 50 क्रॉस कर सकता है, ठीक है। इंजन बहुत कम गर्म होता है और बहुत ही रिलायबल और शानदार इंजन है।
यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो भाई बीस्ट है। D T S I triple spark engine है, जो कि काफ़ी प्यारा इंजन है। 24.5 bhp के साथ 18.7 न्यूटन मीटर टॉर्क है 200 सीसी का पावरफुल लिक्विड कूल इंजन है। जो माइलेज देता है वो 35 के लगभग का देता है। साथ में जो इसकी टॉप एंड है वो बहुत प्यारी है और जब आप इंजन को हल्का सा भी रिफ्स करोगे ना, आपको कहीं भी स्ट्रगल महसूस नहीं होगा। बहुत प्यारा और पावरफुल इंजन है। मुझे तो भाई ये बहुत पसंद है। बात कर लेते हैं भाई मिडिल प्रोफाइल की, यस ऊपर के प्रोफाइल की। तो यहाँ पे टैंक की बात करूँ तो काफ़ी कॉम्पैक्ट टैंक है जो 10 लीटर की कैपेसिटी के साथ आता है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कीस की तो वही पुराना ट्रेडिशनल कीस जो भाई एफजेड में भी लगता था। साथ में यहाँ पे सीट की बात करूँ तो अभी सीट तो मैंने काफ़ी मॉडिफाई करा लिया है। इवन दो मैं एक चीज़ सिर्फ बताना चाहूँगा कि जो पीछे का जो सीट है वो काफ़ी कम स्पेस के साथ आता है। इसके अलावा जो पीछे का सस्पेंशन है उस सीट को सपोर्ट भी नहीं करता है। काफ़ी ज़्यादा आपको बैक पेन महसूस होगा अगर आप पिलियन राइडर हो तो। साथ में ग्रैब रेल्स जो दिया गया है वो सीट सीट हाइट के नीचे दिया गया है, जिसको पकड़ना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। ये चीज़ मुझे लगा। 200 की बात करूँ तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बहुत ही शानदार पेंट क्वालिटी के साथ इसका टैंक लगता है मुझे। design भी प्यारा है और साथ में यहाँ पे जो थ्री डी एम्बलेम है pulsar का वो मुझे पसंद है। ई ट्वेंटी पेट्रोल के साथ आता है, जो फ्यूल कैपेसिटी है वो आपको 12 लीटर की है। साथ में यहाँ पे सीट की बात करूँ तो काफ़ी स्पेशियस है और डिज़ाइनदार है, बीच में थोड़ा सा दबा हुआ है ताकि सीट हाइट आप इसको मेंटेन कर लो। पीछे के साइड काफ़ी अच्छा ग्रिप दिया गया है, यहाँ पर उठाया गया है ताकि आप आगे की तरफ स्लिप ना करो। ग्रैब रेल्स की बात करूँ तो डिज़ाइनदार है और बिल्कुल काम का है। ऊपर की जो चीज़ें है वो मुझे बहुत पसंद आई ns200 की। अब बात कर लेते हैं थोड़ा हैंडलिंग की, कंसोल मीटर की और स्विचेस की। स्विचेस की क्वालिटी की बात करूँ तो एज़ कंपेयर टू प्राइस थोड़ा सा मुझे लो क्वालिटी के स्विचेस लगते हैं। प्लस हॉर्न को ऊपर लगा दिया गया है और इंडिकेटर्स को नीचे लगा दिया गया है। हालांकि इससे मुझे अभी कोई ख़ास ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा, बट स्टिल ये अपनी जगह पे नहीं है। साथ में यहाँ पर अगर बात करूँ इंजन किल स्विच, ये थोड़ा अच्छी क्वालिटी का लगता है। और यहाँ पर है इंजन स्टार्ट यानी सेल्फ स्टार्ट, आवाज़ मैं आपको थोड़ी देर में सुनाता हूँ। यहाँ पर हैंडल की बात करूँ तो ये अपराइट है, आपको ईजिली रीचेबल है, आपको ट्रैफिक में कट्स वगैरह बहुत अच्छे निकलेंगे। बट हाँ, टॉप एंड पे थोड़ा सा स्टेबिलिटी का इशू आपको लगेगा। कंसोल मीटर काफ़ी प्यारा है, थोड़ा गंदा है, सॉरी उसके लिए। यहाँ पे न्यूट्रल है, टीसीएस है, इंजन चेक है, यहाँ पर इंडिकेटर शिफ्टर है, यहाँ पे हाई बीम लोअर बीम है और यहाँ एबीएस का साइन है। इसके अलावा यहाँ पर देखोगे तो gear shifting, RPM, kilometre by timing, mileage, current mileage, average mileage, यहाँ पे टीसीएस का साइन देगा, यहाँ पे आपको रेडिएटर का साइन देगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर है, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है ये, बहुत प्यारा है। साथ में यहाँ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, लेकिन ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जो है वो कोई काम की मुझे नहीं लगती। दस बारह हज़ार रुपये ज़्यादा लगाने से अच्छा है कि आप स्टैंडर्ड वर्जन ले लो और उसमें इंडिकेटर्स चेंज करा लो। यहाँ पर है bajaj की ns200 और इसकी बात करूँ अगर मैं स्विचेस की तो स्विचेस की क्वालिटी बहुत अच्छी है। यहाँ मैं बात करता हूँ, यहाँ पर दिया गया पासिंग, यहाँ पे हाई बीम लोअर बीम, ये काफ़ी ज़्यादा सूटेबल है। इंडिकेटर स्विचेस दिए गए जो काफ़ी अच्छे क्वालिटी के साथ में यहाँ पे हॉर्न है।
बहुत प्यारे इंजन किल स्विच है और यहाँ पर है सेल्फ स्टार्ट। मैं आवाज़ आपको थोड़ी देर में एग्जॉस्ट सुना देता हूँ। उसके बाद बात करूँ अगर हैंडलिंग की तो क्लिप ऑन हैंडल बार है जो आपको टॉप एंड पे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देता है। सिटी राइड में थोड़ा सा आपको हेवी लगेगा, लेकिन टॉप एंड में जो कट what निकालता है काफ़ी अच्छा रहता है। स्टेबिलिटी रहती है रोड में। यहाँ पे न्यूट्रल का साइन है, इंडिकेटर का साइन है, बैटरी लो बहुत ज़्यादा चीज़ें बताता है, engine malfunction, upper beam, lower beam. यहाँ पर सेमी एनालॉग है, यहाँ पे एनालॉग में जो आरपीएम दिया ना वो काफ़ी अच्छे क्वालिटी का लगता है। एबीएस का साइन है, आरपीएम लिमिटर है। यहाँ पर चेंजेस हुए हैं कंसोल मीटर में। यस, फ्यूल गेज है, न्यूट्रल का साइन दे रहा है, डिस्टेंस टू एमपीडी दे रहा है, इफेक्टिव माइलेज देता है कि आप इफेक्टिव फ्यूल एफिशिएंसी आपकी क्या पड़ रही है। साथ में साइड स्टैंड है, यहाँ पे टाइमिंग है, यहाँ पे स्पीडोमीटर है और साथ में दिया जाएगा ट्रिप वन ट्रिप टू। ये सब सारी चीज़ों में अब आप डिसाइड करो कि हैंडल स्विचेज और कंसोल मीटर में कौन अच्छा है। मुझे भाई हैंडलिंग इसका ज़्यादा पसंद है तो कंसोल मीटर उसका ज़्यादा पसंद है। अलग अलग चीज़ें हैं, अलग अलग पसंद है। अब बात करते हैं बैक प्रोफाइल की। बैक प्रोफाइल कुछ इस तरह दिखता है, मैं ऑन कर देता हूँ कि इसको। बैक प्रोफाइल में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एलईडी टेल लाइट है जो कि काफ़ी ज़्यादा डिसेंट और विजिबल है। यहाँ पर इंडिकेटर्स की बात करूँ तो इंडिकेटर्स भी भाई बैक में एलईडी आते हैं, यहाँ पर रिफ्लेक्टर्स है। ये जो है ये बहुत ही चीप क्वालिटी का लगाया है इन्होंने, तो बार बार टूट जाता है। मैंने दो बार चेंज कराया, ये देखो आप, ये मुझे पसंद नहीं आया है इसका। साथ में ये हगर गार्ड है जो काफ़ी कम काम करता है बारिशों में। यहाँ पे JH03RIDER लिखाना बहुत ज़रूरी था। बैक प्रोफाइल की अगर बात करूँ एनएस की तो काफ़ी स्पोर्टी बैक प्रोफाइल के साथ आता है। मुझे ना इसका बैक प्रोफाइल बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि ना ये सपोर्ट करता है बाइक के पूरे एरोडायनेमिक्स को सपोर्ट करता है, बाइक के स्टाइलिंग को सपोर्ट करता है। यहाँ पर वही पुराना ट्रेडिशनल एलईडी टेल लाइट है जो बहुत प्यारा लगता है, बस यहाँ पे हेलोजन नहीं होना चाहिए था। यहाँ अगर बात करो तो ये काफ़ी अच्छे क्वालिटी का लग रहा है मुझे, उससे ज़्यादा बेहतर क्वालिटी का लग रहा है। हगर गार्ड काफ़ी फैटी है, वन साइडेड है। ये मुझे हगर गार्ड बहुत पसंद है क्योंकि ये बारिश से भी बचाता है और अच्छा भी दिखता है। अब एग्जॉस्ट नोट की बात करते हैं pulsar ns200 की, तो आवाज़ सुना देता हूँ मैं। टॉप एंड पे क्या आवाज़ होगा भाई, काफ़ी स्पोर्टी और शानदार आवाज़ है। एग्जॉस्ट नोट इसका मक्खन है। सुनते हैं एम टी फाइव का, एम टी वन फाइव का एग्जॉस्ट नोट कैसा आवाज़ करता है एम टी वन फाइव। वाह, अब आप वोट करो दोनों में से एग्जॉस्ट नोट किसका ज़्यादा अच्छा लगा। भाई मैं इसमें नहीं कह सकता, मुझे टॉप एंड पे इसका अच्छा लग रहा है, मुझे मिड रेंज में इसका अच्छा लग रहा है, अलग अलग तरीके से चॉइस है। आप दोनों बाइक को वोट करो कि दोनों में से अब परफेक्ट कौन लगी आपको। प्राइसिंग की बात करूं तो ये आती है on road Jharkhand one lakh eighty eight thousand on road. ये अगर मैं बात करूं प्राइसिंग की तो ये आती है two lakhs eleven thousand on road Jharkhand. अब आप बताओ कि दोनों में से कौन सी आपको लगी कि ये प्राइस के हिसाब से अफोर्डेबल बाइक है। देखो माइलेज की बात करो, पिकअप की बात करो, ठीक है, सस्पेंशंस की बात करो तो कोई भी मतलब टक्कर में है, ऐसा कुछ नहीं है। थोड़े से फंक्शंस मुझे इसमें थोड़े कम लगते हैं, इसमें थोड़ा सा मुझे लगता है कि जो शुरुआती पंच है इसका वाला वो मिस है।
इसमें अगर मुझे लगता है कि पंच है तो माइलेज कम है, इसमें माइलेज ज़्यादा है तो वही है कि टॉप एंड में थोड़ा सा लैक करती है स्टेबिलिटी में। बात करूँ तो मैं बता दूँ कि एन एस टू हंड्रेड ने वेट रेशियो को अपने थोड़े से ज़्यादा अच्छा और सुटेबल किया है। अब ये 158 केजी में आता है, ये 141 केजी में आता है। ऑल ओवर पूरा रिव्यू मैंने कर दिया है। लोग हो प्लीज़ उसको subscribe कर लेना, बहुत मेहनत से भाई मैं बता दूं दोनों बाइक मैं अकेला लेकर आया हूँ। पहले इसको लेकर आया, फिर मैं पैदल शोरूम गया, फिर उसको लेकर आया। मुश्किल होती है अभी वापस पहुंचाना भी वैसे ही है, पहले इसको ले जाऊंगा फिर उसको लेकर आऊँगा। Thank you so much guys for the support. और आप बताओगे कि किस तरह का वीडियो और चाहिए आपको, इन दोनों के अलावा किस किस बाइक्स का कंपैरिजन चाहिए। That's it from my end, thank you so much.